Hello YouTube family, good morning. सुबह के बज रहे हैं साढ़े आठ और मेरी मॉर्निंग आप सभी जानते हो पाँच बजे हो जाती है। तो आज का व्लॉग मैं यहीं से स्टार्ट कर रही हूँ। मैं कर रही हूँ स्किन केयर और आप सभी को पता है कि मैं स्किन केयर मिस नहीं करती हूँ और आपको भी नहीं करना चाहिए। आज से तेजस की समर वेकेशन स्टार्ट हो गई हैं और समर वेकेशन में मेरा क्या रूटीन रहता है ये सब मैं आप सबके साथ शेयर करूँगी। तो आज पूरा दिन मैं रिलैक्स वाला रूटीन शेयर करने वाली हूँ, क्योंकि जब समर वेकेशन हो जाती हैं टाइम से तो उठती हूँ मैं पाँच ही बजे, मगर आराम आराम से सारे काम करती हूँ। कोई भी जल्दी नहीं होती कि हाँ फटाफट करना है, रूटीन जल्दी करना है, टाइम नहीं बचा, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो मैंने तेजस के लिए दूध पका लिया था ऑलरेडी और तेजस दूध में दवा ले रहा है आजकल क्योंकि उसकी तबीयत नहीं सही थी। आप सभी जानते हो काफ़ी बीमार हो गया था, बहुत ज़्यादा मुझे टेंशन हो गई थी, तो उसमें बस दवा मैं ऐड करके उसको दे रही थी, तो ये दे दिया है।
तो हमारा नाश्ता आ गया है और नाश्ता क्या है, बाहर से है। बहुत दिनों बाद हम लोग बाहर से नाश्ता करने वाले हैं। में कभी-कभी एक बार ऐसा होना चाहिए कि हम मदर्स को भी एक वीक में एक बार छुट्टी ज़रूर मिलनी चाहिए, चाहे एक ही टाइम मिले, मिले ज़रूर। तो चलिए आपको दिखा देते हैं नाश्ते में है क्या। मेरा मानना तो यह है कि हफ्ते में एक बार हर वुमेंस को जो है बाहर छुट्टी मिलनी चाहिए। तो ये है हमारा नाश्ता और अब ट्रांसफ़र हो गई सब्जी वब्जी इस बाउल में।
तो ये है हमारा फेवरेट नाश्ता। जब मैं मायके में थी तब भी मैं इसका नाश्ता ज़रूर करती थी संडे के दिन, अक्सर करके वीक में दो तीन बार हो ही जाता था। तो ये है पूड़ी, आलू की सब्ज़ी, छोला भटूरा और प्याज, जो हमारे घर के नियर फेमस शॉप है वहीं से मंगवाई है। बहुत बढ़िया यार, बहुत यमी टेस्टी स्वाद होता है, बहुत फेमस है हमारे एरिया में इन मतलब कि यहाँ के भटूरे। और आपको बता दूँ उनकी बहुत छोटी सी शॉप है, मगर यार इतनी चलती है, इतनी चलती है, बहुत टेस्टी यमी स्वाद लगता है। इसकी तारीफ़ क्या बताऊँ आपको।
शाम की चाय मुझे बैठे बैठाए मिल गई है, हस्बैंड ने बनाई थी। और नाश्ता करने के बाद मैं रेस्ट करने लगी थी। आप सभी जानते हो दिन में मैं रेस्ट ज़रूर करती हूँ, क्योंकि सुबह पाँच बजे उठती हूँ और पाँच बजे के से तम शाम दोपहर तक के चलती हूँ, बारह दो, दो बजे तक के। उसके बाद मेरी हिम्मत बिल्कुल हार जाती है, तो मैं रेस्ट ज़रूर कर लेती हूँ। तो चाय पी रही हूँ, बहुत दिनों बाद हस्बैंड के हाथ की चाय पी रही हूँ, नहीं तो अक्सर मैं ही बनाती हूँ। कभी-कभी हमारा भी मन होता है कि कोई हमें भी एक कप चाय पिला दे, तो मिल जाती है तो बहुत अच्छा होता है। हाँ, तेजस पिला देते हैं कभी कभी।
बाप रे बाप, अभी पता है मैं बैठे बैठे वीडियो एडिट कर रही थी और कल का जो ब्लॉग है ना बहुत ही अच्छा था। मुझे बहुत अच्छा लगा जो कल का ब्लॉग था, इससे पहले आपको मिलेगा। बहुत अच्छा था और फुल एंजॉय कर रही हूँ। तो चाय पी लेते हैं, फिर आपसे मिलते हैं।
तो शाम के डिनर की तैयारी करना स्टार्ट कर दी है। मेरे ख्याल से सात बज रहा होगा और सात बजे से मैं स्टार्ट कर देती हूँ लगभग लगभग। और बाय the way मैं आप सबके साथ एक बात शेयर करना चाहती हूँ। आज जो आपने ड्रेस देखी है मेरी पहनी हुई, वो मैंने आपको सबसे पहले बताया था जहाँ मैं गई थी बुटीक सिलवाने तो शो भी किया था ये क्लोथ और ड्रेस हमारी रेडी हो चुकी है, ये देखिए।
आज मैं बना रही हूँ रसमलाई, जो तेजस ने कहा कि मम्मा बहुत दिन से आपने बनाई नहीं है। तो चलिए मैं भी आपको इसकी रेसिपी शेयर कर देती हूँ। बहुत ही बन, बढ़िया बनती है और इंस्टेंट बन जाती है। तो इधर मैंने दूध चढ़ा के रखा है, देख सकते हैं। तो दूध लगभग डेढ़ पैकेट है। डेढ़ पैकेट दूध को मैंने चढ़ा दिया है। जब ये आधा हो जाएगा तब हम अपना करेंगे नेक्स्ट स्टेप, सेकंड स्टेप।
इसमें मैंने जो है डेढ़ पैकेट दूध डाला है, यानी आधा किलो से ऊपर का दूध है, तीन लोगों के लिए बना रही हूँ रसमलाई। तो इसको पकने देते हैं, तब तक के लिए हम अपने दूसरे काम करते हैं। तो ये देखिए मैं इधर आटा सान रही हूँ, एक साइड दूध चढ़ा है और दूसरे साइड भिंडी मैंने चढ़ा दी है। मेरे पास कढ़ाई एक ही है तो पैन में ही आज भिंडी बना रही हूँ। और रसमलाई इंस्टेंट बनती, बहुत टेस्टी यमी लगती है, आपको क्या बताऊँ। तो ये देखिए धीरे धीरे करके आटा सानूँगी और उसके बाद फिर अदर काम करूँगी।
हालत देख सकते हो कि क्या हो रही है, एकदम गर्मी के मारे परेशान हो रही हूँ किचन में।
तो दूध हमारा अच्छी तरह से पक गया है, कम से कम नहीं तो आधा दूध हो गया है, धीमी धीमी आंच में पकाना था। और अब हम इसमें डालेंगे शक्कर। आप अपने हिसाब से मीठा कर सकते हो, बहुत मीठा रसमलाई नहीं अच्छी लगती, आप सभी जानते हो। ठीक रहे मीठा उतना ही सही है। और यहाँ पर मैंने जो है एक ब्रेड ली है और ब्रेड को ग्लास से कट कर रही हूँ, आप देख सकते हो किस तरह से कट कर रही हूँ। जिस साइज़ की आपकी ब्रेड हो उसी साइज़ से आप ग्लास लीजिएगा। इस तरह से मैंने कट कर ली है, ये देखिए, और इसको रख रही हूँ। और ये जो हमारे जो बचे हैं इनको साइड्स जो बची हैं इनको रख देंगे। इसका पोहा या नहीं नहीं तो ब्रेड क्रम्स बन जाएंगे बहुत आराम से। वेस्ट कोई भी चीज़ नहीं करती हूँ मैं, मैं सब चीज़ संभाल के रखती हूँ। इसको फ्रिज में रख दूँगी तो वैसे ही वैसे रहेगा। ब्रेड क्रम्स बना के रख लीजिए तो भी बहुत काम। दूध अच्छी तरह से पक गया है और चीनी भी बहुत अच्छी तरह से मिक्स हो गई है। देखिए लगभग लगभग आधे से भी कम दूध हो गया है, आप देख सकते हो, और कलर इसने चेंज कर दिया है। तो अब हम यहाँ पर इस स्टेज पे क्या करेंगे, दूध को हम एक बाउल में ट्रांसफ़र करेंगे, आधा लेंगे, पूरा नहीं लेना है, हमें आधा दूध लेना है। मैंने इसमें कम से कम जो पाँच से छः चमचे दूध लिए, पाँच पाँच चमचे तो दूध लिए ही लिए हैं। अभी मैं आपको क्वांटिटी दिखा देती हूँ। तो ये देखिए दूध ले लिया है, अभी मैं और लूँगी, इसमें ऐड करूँगी और इसको आधे को रख दूँगी यहाँ पर पकने के लिए। और ये जो आधा दूध लिया है इसको ठंडा होने के लिए मैं
दूध को ठंडा करते हैं, चलिए चलते हैं रूम में। बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है भाई किचन में, बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं है, बहुत ज़्यादा।
आज बहुत ज़्यादा टेम्परेचर है फोर्टी टू था आज सुबह।
मेरी हालत आप देख सकते हैं, अब असली हालत आपको दिख रही होगी। तो इसको रख देते हैं रूम में, ये ठंडा होगा दूध।
पता है आज सुबह फोर्टी टू डिग्री था।
जो आधा दूध बचा था उसको पकाया था मैंने और इस तरह से हो गया है। देखिए बिल्कुल रबड़ी टाइप का बन गया है। तो ये देखिए इसको मैंने जो है बंद कर दी है गैस। अब हम करेंगे अपना नेक्स्ट स्टेप। मगर एक बात याद रखिएगा, जब आपका पूरा ठंडा हो जाए सब कुछ, रबड़ी भी और साथ में आपका जो दूध आपने रखा था पहले निकाल के वो भी बिल्कुल चिल्ड होना चाहिए, फ्रिज टेम्परेचर पे होना चाहिए, रूम टेम्परेचर पे नहीं, फ्रिज टेम्परेचर पे होना चाहिए। तो ये देखिए बहुत अच्छी तरह से हो गया है। तो अब हमें क्या करना है, ये ब्रेड लेनी है और ब्रेड को एज अ सैंडविच की तरह इस पर लगा देना है, स्प्रेड कर देना है बहुत अच्छी तरह से। वाकई में आपको ये रसमलाई आप खाओगे ना तो आप खुद कहोगे कि बिल्कुल बाहर जैसी लग रही है। थोड़े से स्टेप मैंने इसमें ऐड किए हैं, लोग दूसरी तरह से बनाते हैं, सबका अपना अपना तरीका होता है, टेस्ट डेवलप जैसा हो जाए वैसा ही होता है। और ये देखिए ये है दूध जो मैंने रोका हुआ था, तो थोड़ा सा बाउल में मैं नीचे डाल दूँगी दूध और थोड़ा मैंने और रखा हुआ है दूध, वो भी मैं ऐड करूँगी। तो अब मैं इसको रस मलाई को ये जो मैंने ब्रेड के बनाए हैं सभी सैंडविच रबड़ी डालकर, तो वो हम इसमें सोक करेंगे। इस तरह से आपको सोक करना, दूध बहुत अच्छी तरह से होना चाहिए, नहीं तो सोक नहीं हो पाएगा। तो इस तरह से हम सोक करेंगे सारे ही जितनी चीज़ें बनाई है, जितना मतलब कि मैंने बनाया है सैंडविच रसमलाई, उतनी सब ब्रेड को सोक करवा देंगे बहुत अच्छी तरह। इस तरह से मैंने गार्निश कर दिया है और दूध अभी मैंने ज़्यादा नहीं डाला है। तो अब हम इसको जो है रख देंगे फ्रिज में आधे घंटे के लिए, आधे से पंद्रह मिनट के लिए रख देंगे। ये ठंडा हो जाएगा, एकदम ठंडा होना चाहिए। उसके बाद मैं क्या करूँगी, ये देखिए यहाँ पर मैंने गार्निशिंग के लिए पिस्ता थोड़ा सा डाल दिया, गर्मी है तो ज़्यादा नहीं डाला, आप बादाम भी ऐड कर सकते हो। तो अब मैं यहाँ पर जो दूध बचा था वो इसमें ऐड करूँगी। ये देखिए खूब अच्छी तरह से दूध से इसको नहलाना है। जैसे आप रसमलाई खाते हो ना, आप देखते हो ना दूध से पूरी अच्छी तरह से जो होता है नहाया हुआ होता है रसमलाई के पीसेस, तो सेम वही प्रोसेस करना है। और आप यकीन मानो वाकई में बहुत यमी और टेस्टी बनी थी, आप यकीन मान लो एक बार।
अब जा रहे हैं खाने और पता चलेगा कि कैसा बना है। कैसा बना है, हैं सही में बताओ, रसमलाई लग रही है?
वेरी टेस्टी वाकई बिल्कुल बिल्कुल।
मलाई लग रही है।
सही में रसमलाई लग रही है।
कसम से।
Thank you तो मेरी जो रेसिपी थी वो तो मैंने आपको शेयर कर दी है और सबको बहुत ज़्यादा पसंद आई। मेरे चेहरे की स्माइल से आप समझ सकते हो कि इन लोगों को कितनी पसंद आई है। तेजस कैसी लगी?
बहुत बढ़िया।
वाकई में इन लोगों को पसंद आई, मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हुई। सबसे ज़्यादा तो जब हस्बैंड को पसंद आता है ना कोई चीज़ तो मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होती है।
मुझे लग रहा सेम बना दिया आपने।
Thank you और क्या?
बस में एक चीज़ की कमी है। कलर।
कलर तो नहीं डाला ना मैंने, केसर इसलिए नहीं डाला ना कि गर्मी हो रही है ना। केसर कहाँ?
देखो कैसे काट
वही हम भी गए हैं।
पक्की। Thank you मुझे तारीफ़ सुन के बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत अंदर से फीलिंग आ रही है। एक बार आप भी घर में ट्राई कीजिएगा जो रेसिपी मैंने शेयर की है आप सबके साथ। बहुत अच्छी है टेस्टी है। अब मैं जा रही हूँ टेस्ट करने।
एकदम परफेक्ट मीठा है।
और चाहिए तेजस?
एकदम परफेक्ट मीठा है। हम्म। थोड़ा कम मीठा खाना चाहिए।
बढ़िया बनी है टेस्टी बनी है।
तो मैं आपको एक बात शेयर करना चाहती हूँ कि जिस तरह से मैं रसमलाई बनाती हूँ, उस तरह से ब्रेड की कोई नहीं बनाता, आपको कहीं नहीं मिलेगी इस टिप्स के साथ। और इसका टेक्सचर और कलर सेम रसमलाई की तरह है, आप देख सकते हो।
दो ब्रेड लगी है। एक जितना
लग नहीं रहा ब्रेड लगी हुई है। मक्कार औरत।
ब्रेड
बढ़िया थी? पसंद आई? बस इंस्टेंट मीठा मिल गया सबको और मीठा भी एकदम परफेक्ट था।
हम्म। हाँ ब्रेड काटी मम्मा ने। थोड़ा सा दूध बनाया बस।
बहुत टेस्टी लग रही है, सबको बहुत पसंद आई।
कुछ ज़्यादा ही जल्दी बन गई ऊपर से टेस्टी भी बहुत है।
Thank you तो हमारा डिनर हो चुका है, रसमलाई का रिव्यू भी मुझे मिल चुका है और घर में तो बहुत अच्छा लगा, सबको पसंद आया। तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा अपने घर में और जब ट्राई कर लीजिएगा, बनाइएगा, घर में सबको पसंद आए तो एक बार कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो आज के ब्लॉग का एंड मैं यहीं करती हूँ, फिर मिलूँगी आपसे नेक्स्ट डे नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए बाय, गुड नाइट।
मम्मा मम्मा मम्मा।